जे हिन दोस्तों स्वागत है आपका हमारी ऊटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हाँ पर सेलिस मटे आनी जी से सम्मंदित भाजत पुन कॉस्चन आंसर वीडियो पूरा बस से देखना है अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सस्क्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर लें जादा से जादा वीडियो को सेर करें ताकि अने लोग भी एह वीडियो देख सकें सेल्प स्टडी क्लासे से आप डाउनलोड कीजें यहां पर आपके लिए हिंदी सायथ का संपूर्ण कोर्स उपलब्द हिंदी सायथ की टेस्ट सीरेज आपके लिए बहुत ही कम दामों में उपलब्द है यहां पर आपके लिए 2020 टेस्ट सीरेज भी फ्री करवाई जाती है सब्ताह में दो दिन Self Study Classes app में तो आप जुड़िए इससे Play Store पर जाए Self Study Classes app डाउनलोड कीजिए और अपनी तैयारी में लग जाए Salis Matiyani तो First Question इन से संबंदित यहाँ पर पूँचा गया है Salis Matiyani का मूल नाम क्या था यहाँ पर इनका मूल नाम बताना है Salis Matiyani या फिर रविंद्र Matiyani या रमेश चंद्र Matiyani रवीश Matiyani तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर रमेश चंद्र Matiyani इनका मूल नाम था Salis Matiyani जी का Salis Matiyani की कहानिया कब से प्रकासित होने लगी यहाँ पर कॉस्चिन नंबर दो पूँचा गया है आपसे उननेस सो इंक्याउन से उननेस सो पाउन उननेस सो त्रेपन उननेस सो चंद्र Salis Matiyani की कहानिया कब से प्रकासित होने लगी तो उननेस सो इंक्याउन इस भी आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा कॉस्चिन नंबर तीन पूँचा Salis Matiyani की प्रारंबिक कहानिया किस पत्रिका में प्रकासित हुई अमर कहानी रंग महल आ ओबा दोनो या फिर कहानी तो Salis Matiyani की प्रारंबिक कहानिया किस पत्रिका में प्रकासित हुई तो आपका सही आंसर है आ और बात दोनों यानि की अमर कहानी और रंग महल question number 4 पूँचा सैलिस मत्यानी का जन्म कब हुआ question number 4 का अंसर बताना है 1932, 1933, 1931, 1930 तो सैलिस मत्यानी जी का जन्म हुआ था कब 1931 इस भी में तो विकल्प number 1 आपका यहां पर सही आंसर होगा बिल्कुल सही सैलिस मत्यानी का जन्म कहां पर हुआ question number 5 पूँचा है महत्यपूर्ण question आपसे यहां पर पूँचा गया है बताईए सेलिस मट्यानी जी का जन्वे कहां पर हुआ था चार विकल्प आपकी यहां पर दिये गए है कौस्चिन नमबर पांच है और आपका सही आंसर यहां पर पांच का राइट आंसर होगा बिल्कुल सही अलमोडा उत्तरा खंड में यानि कि विकल्प नमबर आपका यहां पर भी सही आंसर होगा विकल्प नमबर भी राइट आंसर बिल्कुल सही कौस्चिन नमबर आपका यहां पर 6 पूँचा गया है सेलिस मट्यानी की कौन सी पत्री का निकली थी यहाँ पर बताना है विकल्प जेन पत्र आ और बादोनों सही या अमर कहानी तो सेलिस मठ्यानी की कौन सी पत्री का निकली थी question number 6 में आप से पूँचा है तो यहाँ पर आ और बादोनों सही आपका सही आंसर होगा का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर है सेलिस मठ्यानी का पिर्थम उपन्यास आप से यहाँ पर पूँचा गया है बोरी बली से बोरी बंदर तक किस्ता नर्वदा बेन गंगो बाई का या चिठर सेन कभूतर खाना यह आपके चार विकल्प दे गए हैं औ और यहाँ पर आपसे पूँचा है सेलिस मठ्यानी का पिर्थम उपन्यास तो इनका पिर्थम उपन्यास पूँचा है तो आपका सही आंसर है यह कि बोरी बली से बोरी बंदर तक और जिसका प्रकासन 1969 में हुआ था यहाँ पर पूँचा है क्या पूँचा देख लेते हैं सेलेस मट्यानी का प्रताम उपन्यास बोरी वली से बोरी बंदर तक का पिरकासन कब हुआ देखिए अब भी बताए आपके लिए कि बोरी वली से बोरी बंदर तक सेलेस मट्यानी का प्रताम उपन्यास माना जाता है और इसका पिरकासन 1969 इसवी आनि के विकल नंबर सी आपका सही आंसर होगा question number 9 पूछा है आपसे यहाँ पर सैलिस मट्यानी के इस उपन्यास में मुंबई की भागदोर भरी जिंदगी वा यांतरिक जीवन का चित्रण है तो किस उपन्यास में है उपन्यास आपके लिए बताना है तो आपका यहाँ पर सही आंसर है बोरी वली से बोरी बंदर तक यह जो विकल्प नंबर ए है जो आपका यही सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक इसमें जो है मुंबई की भागदोर भरी जिंदिगी और यांतरिक जीवन का चित्रन बोरी बली से बोरी बंदर तक उपन्यास में किया गया है जो कि सेलेस मट्यानी का प्रिथम उपन्यास माना जाता है 1969 में प्रकासन हुआ इसका कॉस्चन नमबर आपका यहाँ पर दस पूचाई सेलेस मट्यानी के इस उपन्यास में मंबई के भूलिस्वर मुहले में रहने वाले मद्द बर्गे परिवार की ब्यथा या कथा है किस में है वै कौन सा उपन्यास है चंद औरतों का सहर किस सा नर्बदा बेन घंगोबाई का कबुतर खाना चट्ठर सेन तो आपका सही आंसर है क्या है राइट आंसर यहाँ पर सही आंसर होगा कबुतर खाना विकल्प नमबर डी आपका सही आंसर है बिलकुल सही कौस्चन नमबर ग्यारे यहाँ पर पूचा है इनमें से कौन सा उपन्यास सेलेस मट्यानी का नहीं ह तो right answer है संबाद सेतू विकल्ब नमबर एक सही answer होगा सेलिस मट्यानी का कौन सा अपन्यास कुमायू छेतर की लोक कथा अजित वफॉल पर आधारत है ए आपको question number 12 में बताना है Salis Matiyani का कौन सा उपन्यास कुमायू छेतर की लोग के कथा अजित बफॉल पर आधारत है तो आपका सही answer है मुख सरूबर के हंस मुख सरूबर के हंस यानि की विकल्प नंबर भी सही answer होगा मुख सरूबर के हंस उपन्यास माना जाता है जिसका पिरकासन वर्स आपको बताना है तो आपका सही answer होगा क्या होगा right answer इसका पिरकासन वर्स बताना है तो बिल्कुल सही right answer है विकल्प नंबर यहाँ पर भी सही answer है 1962 1962 आपका सही answer है बिल्कुल सही 1962 right answer question number आपका चवदय पूँचा है सेलिस मत्यानी का व्यास्च बृत्ती से संबंदित उपन्यास कौन सा है कोई अजिनभी नहीं मुक सरोबर के हन से दो बूंद जल देरे वाले तो यहाँ पर मत्यानी जी का व्यास्च बृत्ती से संबंदित उपन्यास पूँचा है question number 15 का आंसर बताना है बाबन नदियों का संगम उपन्यास का पिरकासन बर्स माना जाता है तो बिल्कुल सरी right answer होगा question number 15 का 1981 इस भी जो की महत्तपूर question पूँचा गया है 1981 right answer है सेलिस मत्यानी के इस उपन्यास में पहाड़ी दलित समांज का चित्रन हुआ है सेलिस मत्यानी के पहाड़ी उपन्यास आपको बताना है question number 16 में और आपका बिल्कुल सही right answer है डेरे वाले डेरे वाले आपका सही answer है question number 17 देखते हैं इन में से कौन सा उपन्यास सेलिस मत्यानी का नहीं है यह आपके चार विकल्प यहाँ पर दिये गए है बारुद और बचुली रुकोगी नहीं रादिका यह तिरिया जली ना काट की एक मूठ सरसों तो आपका सही answer है क्या होगर right answer कौन सा उपन्यास सेलिस मत्यानी का नहीं है तो आपका सही answer रुकोगी नहीं रादिका यह जो है विकल्प नंबर आपका भी यहां पर सही answer होगा गोपुली गफूरन उपन्यास का प्रकासन वर्स आपको बताना है क्या माना जाता है question number आपका यहां पर 18 है और 18 का सही answer आपके लिए यहां पर बताना है तो गोपुली गफूरन उपन्यास का प्रकासन आपका बिलकुल सही 1981 आपका राइट आंसर होगा 1981 इस भी इन में से कौन सी कहानी सेलिस मट्यानी की नहीं है कहानी पूछाए आप से हाँ पर तो बताएए कौन सी कहानी सेलिस मट्यानी की नहीं है चार विकल्प आपके हाँ पर दिये गए है और बापसी यह जो बापसी है यह सेलेस मत्यानी की नहीं है उसफ क्रियम बता बापसी तो यह आपका बिलकुल सही राइट आंसर है विकल्प नमबर D आपका सही आंसर होगा सेलेस मट्यानी के इस उपन्यास में सरकारी तंत्र की संबेदन हीनता और अमानुएता का चित्रन है किस में है वह कौन सा उपन्यास है बताइए सेलेस मट्यानी जी का जिसमें सरकारी तंत्र की संबेदन हीनता और अपमानुएता का चित्रन हुआ है तो आपका सही आंसर मुठ भीड, मुठ भीड यानि की विकल्प नंबर भी आपका सही आंसर होगा Question number 21 पूँचा है, इनमें से कौन सा कहानी संग्रेश सेलिस मट्यानी का नहीं है जंगल में मंगल, प्यास और पत्थर, मैं ने जहर दिया था, नाच जम्मरे नाच यह आपको بتाना है, तो आपका सही आंसर है, यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर तो बिल्कुल सही right answer बताया है कि मैंने जहर दिया था यह जो कहानी संग्रय सेलिस मट्यानी का नहीं है question number 22 पूँचा है दो दोखों का एक सुख कहानी संग्रय का प्रकासन बर्स बताना है जो कि महत्तपूर्ण question आपसे यहां पर पूँचा गया है क्या होगा इसका सही answer दो दोखों का एक सुख कहानी संग्रय का प्रकासन बर्स आपको बताना है तो आपका बिल्कुल सही right answer होगा question number आपका यहां पर 22 है और 22 का सही answer है 1964 1964 आपका और कहीं कहीं आपके लिए 1966 भी मिलता है इसका और इहां पर इस प्रकार भी इहां पर सही answer है और सफर पर जाने से पहले कहानी संग्रय का प्रकासन बर्स बताईए क्या माना जाता है सफर पर जाने से पहले कहानी संग्रय का प्रकासन बर्स question number 23 में और 23 का बिल्कुल सही right answer है विकल्प नंबर C 1979 भी question number आपका 24 पूँचा है सेलिस मट्यानी का निधन कब हुआ महत्तपूर्ण question आप से पूँचा गया है जन्म इनका 14 अक्टूबर 1931 को इनका जन्म हुआ था अलमोला में इनका जन्म हुआ था अलमोला उत्रकंड में इनका जन्म हुआ था और इनका निधन पूँचा है यहाँ पर तो आपका राइटा आंसर है 2001 इनका निधन हुआ था तो इस परकार अपन ने यहाँ पर देखे भूत ही महत्तपूर्ण question थे सेलिस मट्यानी जी से सम्मंदित क्यांसा लगा वीडियो कमेंट में जरू बताएं अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सस्क्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर लें और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को सेयर करें सेल्फ स्टडी क्लासे से आप डाउनलोड कीज़ें यहाँ पर हिंदी साहित का संपूर्ण कोर्स आपके लिए यहाँ पर अपलब्ध है और यहाँ पर आपको 2020 टेस्ट सीरेज भी करवाई जाती है फ्री टेस्ट सीरेज करवाई जाती है सबता है में दो दिन तो इस से टेस्ट सीरेज से आप अबस जुड़ें यहाँ पर आपको एक फ्री बिल्कुल फ्री टेस्ट सीरे जह हिंदी साहती की तो आपको Self-Study Classes app डाउनलोड करना है Play Store से और अपनी तैयारी में लग जाना है और सभी लोग वीडियो को लाइक करें, सेयर करें और सरसा पब्लिकेशन का इमाला बस्तुनेश्ट प्रेसन की एबुक है तो आप इसको खरीश सकते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही जैहिन